नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
चक्रवातीय तूफान दाना को लेकर Jharkhand में अलर्ट, 26 अक्टूबर तक चेतावनी। बंगाल की खाड़ी पर बना गहरा दबाव चक्रवाती तूफान में तब्दील हो गया है। चक्रवाती तूफान दाना के पूर्व तट से टकराने के बाद उड़ीसा के केंद्रपाड़ा और भद्रक जिलों में तेज बारिश देखी गई है। वहीं चक्रवाती तूफान दाना के कारण Jharkhand में भी मौसम खराब रहेगा। मौसम विभाग ने Jharkhand में 24, 25 और 26 अक्टूबर को मौसम खराब रहने की चेतावनी दी है। खासकर दक्षिण Jharkhand के इलाकों में 25 अक्टूबर की सुबह से 26 अक्टूबर की शाम तक 40 से 50 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से तेज हवाएं चलने की चेतावनी जारी की गई है। बता दें, तूफान दाना के प्रभाव से 24 अक्टूबर को दक्षिणी Jharkhand के अधिकांश स्थानों पर हल्की से मध्य दर्जे की बारिश, जबकि कुछ स्थानों पर भारी बारिश देखी जा सकती है। वहीं 25 अक्टूबर को कुछ स्थानों पर भारी से बहुत भारी बारिश होने की संभावना है। वहीं आईएमडी ने 24 अक्टूबर को ही सिमडेगा, गुमला, खूंटी, लोहरदगा, रांची, रामगढ़, हजारीबाग, बोकारो, धनबाद, गिरिडीह, कोडरमा, देवघर, जामताड़ा, दुमका, गोड्डा, पाकुड़ और साहेबगंज जिलों के विभिन्न हिस्सों में गरज चमक के साथ बारिश का येलो अलर्ट जारी किया है। वहीं मौसम विभाग ने 25 अक्टूबर को Jharkhand के पश्चिमी सिंहभूम, पूर्वी सिंहभूम और सरायकेला जिलों में अधिकांश जगहों पर भारी बारिश का ऑरेंज अलर्ट जारी किया है। जयराम महतो की पार्टी ने जारी की पांचवी सूची। जयराम महतो की पार्टी जेएलकेएम ने Jharkhand विधानसभा चुनाव को लेकर अपने प्रत्याशियों की पांचवी सूची जारी कर दी है। इनमें नौ उम्मीदवारों के नाम पर मुहर लगी है। बुधवार को पार्टी ने अपने उम्मीदवारों की यह लिस्ट जारी की है। बता दें, कई उम्मीदवार भी बदल दिए गए हैं। चतरा विधानसभा से अशोक भारती, तोरपा विधानसभा से बिलसल भेगरा और कोलेबिरा सीट से पुनीत कुमार को उम्मीदवार बनाया गया है। वहीं जमशेदपुर पश्चिमी, तोरपा, चतरा और सिमडेगा विधानसभा सीट के उम्मीदवार बदल दिए गए हैं। जेएलकेएम ने कोलेबिरा विधानसभा से पुनीत कुमार और जमशेदपुर पश्चिमी से तपन कुमार, बाघमारा से दीपक कुमार रवानी को चुनाव के मैदान में उतारा है। बता दें, पार्टी ने अब तक अंठावन उम्मीदवारों की घोषणा की है। पार्टी के केंद्रीय अध्यक्ष जयराम महतो डुमरी विधानसभा से चुनाव लड़ेंगे, जबकि छात्र नेता देवेंद्र नाथ महतो को सिली विधानसभा से मैदान में उतारा गया है। सीएम हेमंत बोले, Jharkhand का बकाया मांगा तो जेल में डाला। Jharkhand के मुख्यमंत्री Hemant Soren ने घाटशिला के दाहीगोडा में झामुमो प्रत्याशी और मंत्री रामदास सोरेन के पक्ष में चुनावी सभा को संबोधित किया है। उन्होंने कहा कि बीजेपी झारखंडी नेताओं को खरीदती है, जो नहीं बिकते उनके पीछे ईडी और सीबीआई छोड़ देती है, फिर भी बात नहीं बनती तो जेल में डाल देती है। उन्होंने Jharkhand का एक लाख छत्तीस हजार करोड़ रुपये बकाया मांगा तो जेल में डाल दिया गया। चुनावी सभा में मंत्री बन्ना गुप्ता, मंत्री और झामुमो प्रत्याशी रामदास सोरेन, पूर्व विधायक कुणाल षाड़ंगी, लक्ष्मण टुडू, मोहन कर्मकार उपस्थित थे। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने कहा कि बीजेपी वाले उन्हें जमीन घोटाले का आरोप बताते हैं, लेकिन वे तो ठहरे खतियानी आदमी, वे क्या जमीन लूटेंगे? लूट तो रहे 18 साल से Jharkhand को बाहरी लोग। 18 साल में जो बीजेपी नहीं कर पाई उसे उन्होंने महज तीन साल में किया है।
चतरा से पंचायत सचिव खुशबू लता पाँच हजार रिश्वत लेते गिरफ्तार। एसीबी हजारीबाग की टीम ने बुधवार को पंचायत सचिव खुशबू लता को पाँच हजार रुपये रिश्वत लेते रंगे हाथ गिरफ्तार कर लिया है। गिरफ्तार पंचायत सचिव पुंडरा और इचाक पंचायत में पदस्थापित थी। एसीबी की टीम गिरफ्तार कर हजारीबाग ले गई है और पूछताछ कर रही है। बता दें, इचाक पंचायत के नवाटांड टोला की रहने वाली सोनिया देवी को एक अबुआ आवास आवंटित किया गया था। आवास की प्रथम किस्त उसके खाते में भेज दी गई थी। इसके बाद पंचायत सचिव उसके घर आई और उस पर पाँच हजार रुपये देने का दबाव बनाया। उसका कहना था कि आवास का कमीशन तीन हजार बनता है, जो हर किस्त में देना है, नहीं देने पर पैसा वापस हो जाएगा। Jharkhand में पहले चरण के चौथे दिन बत्तीस ने दाखिल किया पर्चा। Jharkhand में पहले चरण के चुनाव के लिए नामांकन की प्रक्रिया जारी है। नामांकन के चौथे दिन कुल बत्तीस उम्मीदवारों ने पर्चा दाखिल किया है। इसके साथ ही नामांकन कर चुके प्रत्याशियों की कुल संख्या संतावन हो गई है। बता दें, मंगलवार को पांकी से तीन, हजारीबाग, पोटका, खरसावा, हटिया, मांडर व भवनाथपुर से दो दो और बरही, बड़कागांव, सिमरिया, बहरागोड़ा, घाटशिला, इचाक, सरायकेला, जगन्नाथपुर, तमाड़खुट्टी, रांची, सिमडेगा, कोलेबिरा, लोहरदगा, डाल्टनगंज, हुसैनाबाद व गढ़वा से एक एक प्रत्याशी नामांकन भरा। मालूम हो कि पहले चरण के लिए 25 अक्टूबर तक नामांकन किया जा सकेगा। इस चरण के 43 विधानसभा में 13 नवंबर को मतदान होगा। वहीं दूसरे चरण के पहले दिन किसी प्रत्याशी ने नामांकन नहीं किया। इस चरण नामांकन की अंतिम तिथि 29 अक्टूबर है। निशिकांत दुबे ने Hemant Soren पर लगाए गंभीर आरोप। सोशल मीडिया के माध्यम से गोड्डा के भाजपा सांसद डॉक्टर निशिकांत दुबे ने मुख्यमंत्री पर गंभीर आरोप लगाए हैं। सांसद डॉक्टर दुबे ने सोशल साइट फेसबुक पर पोस्ट कर आरोप लगाते हुए कहा कि मुख्यमंत्री ने विधानसभा चुनाव में पैसों का खेल शुरू किया है। पैसे के बल पर संताल परगना में भाजपा के लोगों को निर्दलीय खड़ा कर रहे हैं। भाजपा के लोग निर्दलीय खड़े हो उसका रेट अलग और भीतरघात करे उसका रेट अलग तय किया गया है। सांसद डॉक्टर दुबे ने कहा है कि जिन लोगों ने लोकसभा चुनाव में भीतरघात किया, क्या उन्हें झामुमो ने विधायक का टिकट दिया या भाजपा उम्मीदवारों के खिलाफ कहीं भी कमजोर उम्मीदवार दिया? आखिर व्यक्ति विरोध में विचारधारा के विरोध करना लोकसभा चुनाव में कहाँ तक उचित था? लोकसभा चुनाव में विरोध करने से आखिर क्या फायदा हुआ? इसलिए विधानसभा चुनाव में सबक लेकर भाजपा के लोगों को भाजपा की सरकार बनाकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के हाथ को मजबूत करना चाहिए। रांची पुलिस की अपील, भेष बनाकर ठगने वालों की दे जानकारी। रांची पुलिस ने आम लोगों से अपील करते हुए कहा है कि अलग अलग भेष बनाकर ठगी करने वाले लोगों की जानकारी दे। एसएसपी चंदन सिन्हा ने कहा है कि विभिन्न माध्यमों से ऐसी सूचना प्राप्त हो रही है कि रांची जिला में आम जन और राहगीरों से साधु पंडित महात्मा का भेष बनाकर आपराधिक तत्व ठगी कर रहे हैं और महिलाओं से उनकी कीमती जेवरात रुपए धोखे में रख कर ठगी कर रहे हैं। रांची पुलिस आम जनता से अपील करती है कि इस प्रकार के आपराधिक तत्वों की सूचना डायल नंबर 112 पर या जिला नियंत्रण कक्ष के मोबाइल नंबर आठ नौ आठ सात सात नौ जीरो छः छः चार पर दे, ताकि आमजन का ठगी से बचाया जा सके और आपराधिक तत्वों पर विधि सम्मत कार्रवाई की जा सके। चीनी, नमक व चना दाल वितरण में पिछड़ा पूर्वी सिंहभूम। जन वितरण प्रणाली की दुकानों के माध्यम से खाद्य सामग्रियों के वितरण में पूर्वी सिंहभूम जिला का वितरण प्रतिशत अन्य जिलों के मुकाबले कम है। खासकर नमक, चीनी एवं चना दाल का वितरण काफ़ी कम हुआ है। इस संबंध में जिला आपूर्ति पदाधिकारी सलमान जफर खिजरी ने सभी पणन पदाधिकारी एवं प्रखंड आपूर्ति पदाधिकारी से स्पष्टीकरण पूछा है। भेजे गए पत्र में दो दिनों में स्पष्टीकरण देने के लिए कहा गया है, अन्यथा विभागीय कार्रवाई की चेतावनी दी गई है। बता दें, सितंबर 2024 के लिए चना दाल एवं माह अप्रैल 2024 से जून 2024 तक के लिए चीनी एवं नमक का वितरण के विभाग के आहार पोर्टल पर काफ़ी कम दिखा रहा है। सितंबर 24 का चना दाल अभी तक कई दुकानदारों ने लक्ष्य के अनुरूप वितरित नहीं किया है। धनबाद बोकारो सीमा पर कार से इकहत्तर लाख रुपए नकद बरामद। Jharkhand विधानसभा चुनाव को लेकर डीआईजी सुरेंद्र झा के निर्देश पर बोकारो और धनबाद में विशेष वाहन चेकिंग अभियान चलाया जा रहा है। इसी दौरान मंगलवार की देर रात पुलिस ने धनबाद बोकारो सीमा पर एक इनोवा कार से इकहत्तर लाख बानवे हजार रुपये नकद बरामद किए हैं। बता दें, तेलमच्चो दामोदर पुल के निर्मित अंतर जिला चेक नाका के पास से यह कैश बरामद हुआ है। इनकम टैक्स की टीम भी मौके पर पहुंचकर जांच कर रही है। इस संबंध में बताया जा रहा है कि मंगलवार की देर रात तेलमच्चो स्थित अंतर जिला चेकनाका पर सघन चेकिंग अभियान चलाया जा रहा था। इसी दौरान बोकारो से धनबाद जा रही इनोवा कार जैसे ही तेलमच्चो चेक नाका के समीप पहुंची, पुलिस को देखकर चालक ने कार घुमाकर भागने लगा। इनोवा को भागते देख पुलिस ने तत्काल बैरिकेडिंग लगाकर उसे पकड़ा है। सोशल मीडिया को लेकर चुनाव आयोग ने जारी किया विशेष दिशा निर्देश। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के रवि कुमार ने कहा है कि किसी भी प्रकार की चुनाव संबंधी जानकारी को सार्वजनिक करने से पूर्व समाचार पत्र, TV channel, radio, social media या मीडिया के अन्य माध्यम से तथ्यों की पूरी तरह से जांच कर ले। उन्होंने कहा है कि किसी भी प्रकार की असमंजस की स्थिति में भारत निर्वाचन आयोग एवं मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी की आधिकारिक वेबसाइट पर सभी गाइडलाइन उपलब्ध हैं। इसके साथ सोशल मीडिया के माध्यम से भी दिशा निर्देश के अनुपालन से संबंधित जानकारी उपलब्ध कराया जाता है। सोशल मीडिया के बढ़ते महत्व को देखते हुए चुनाव आयोग ने अपने अनुदेश दिनांक 25 अक्टूबर 2013 के माध्यम से चुनाव प्रचार के दौरान सोशल मीडिया के उपयोग से संबंधित दिशा निर्देश जारी किए हैं। चुनाव को लेकर Jharkhand और बिहार के अधिकारियों ने की बैठक। Jharkhand विधानसभा चुनाव को लेकर Jharkhand और बिहार के अधिकारियों ने बैठक की है। यह बैठक बुधवार को हजारीबाग के बरही स्थित कोबरा 203 बटालियन के हेडक्वार्टर में हुई। इस बैठक में commissioner Gaya, Bokaro zonal IG, Magadh zonal IG, Hazaribagh range के डीआईजी, डीसी और एसपी शामिल हुए हैं।
इस दौरान अधिकारियों ने संपर्क नंबर को आदान प्रदान किया। वहीं अपराधियों की सूची, अंतर्राज्यीय चेक पोस्ट और चेक पोस्ट, संयुक्त रूप से अवैध शराब के खिलाफ छापेमारी और नक्सल ऑपरेशन पर चर्चा हुई है। इसके अलावा अधिकारियों ने बैठक कर चुनाव के दौरान सुरक्षा के मद्देनजर विशेष रणनीति तय की है। जेएमएम ने जारी की तीसरी लिस्ट, चमरा लिंडा को बिष्णुपुर से सीट। Jharkhand विधानसभा चुनाव के लिए Jharkhand मुक्ति मोर्चा ने उम्मीदवारों की तीसरी लिस्ट जारी कर दी है। तीसरी लिस्ट में पार्टी ने पाँच प्रत्याशियों के नामों पर मुहर लगाई है। लिस्ट में चमरा लिंडा को बिष्णुपुर सीट से टिकट दिया गया है। वहीं योगेंद्र प्रसाद को गोमिया से उम्मीदवार बनाया गया, जबकि चक्रधरपुर से सुखराम उरांव को टिकट मिला है। वहीं खूंटी से स्नेहलता कांडुलना को उम्मीदवार बनाया गया। वहीं सिसई से जिग्गा सुसारन होरो को टिकट दिया गया है। बता दें, Jharkhand विधानसभा चुनाव को लेकर जेएमएम अब तक तीन लिस्ट जारी कर चुका है। पहली लिस्ट मंगलवार देर रात को पार्टी ने जारी की थी। इसके बाद बुधवार को ही जेएमएम ने दूसरी और तीसरी लिस्ट जारी की है। Jharkhand सब जूनियर बालिका हॉकी टीम का चयन 28 को। चौदहवीं हॉकी इंडिया सब जूनियर राष्ट्रीय बालिका हॉकी प्रतियोगिता के लिए Jharkhand टीम चुनने के लिए 28 अक्टूबर को हॉकी Jharkhand के द्वारा चयन ट्रायल कराया जाएगा। मोराबादी स्थित एस्ट्रोटर्फ हॉकी स्टेडियम में खिलाड़ियों को साढ़े दस बजे सुबह तक रिपोर्ट करना है। बता दें, एक जनवरी 2008 को या उसके बाद जन्म लेने वाली Jharkhand की खिलाड़ी इसमें भाग ले सकती हैं। खिलाड़ी को अपने साथ पंचायत या नगर निगम द्वारा निर्गत जन्म प्रमाण पत्र, आधार कार्ड, विद्यालय का बोनाफाइड प्रमाण पत्र लाना अनिवार्य है। राज्य सरकार ने आदिवासी समाज को सम्मान दिया। कल्पना सोरेन विधायक कल्पना मुर्मू सोरेन ने बुधवार को खंडोली में आदिवासी समाज के अगुआ साथियों के साथ बैठक की है। बैठक में गांडे विधानसभा के विभिन्न गांवों से आदिवासी समाज के सम्मानित मांझी बाबा लोग उपस्थित थे। विधायक कल्पना मुर्मू सोरेन ने समाज के अगुआ साथियों से चुनाव पर चर्चा की। अगुआ साथियों ने बताया है कि आदिवासी समाज के प्रमुख नेता शिबू सोरेन हैं। शिबू सोरेन ने संघर्ष कर आदिवासी समाज को अधिकार दिलाया है। उन्होंने कहा कि कल्पना सोरेन की जीत सुनिश्चित करने के लिए जी तोड़ मेहनत करेंगे। इधर कल्पना मुर्मू सोरेन ने कहा है कि आदिवासी समाज के प्रबुद्ध लोगों को सम्मान देने का काम झामुमो सरकार ने दी है। विरोधी दल तरह तरह के हथकंडे लेकर बीच में आएँगे, लेकिन उनके बातों में नहीं आना है। झामुमो ही जल, जंगल और जमीन की रक्षा करने वाली पार्टी है। Jharkhand को अलग करने से लेकर समाज को सम्मान देने का काम सिर्फ झामुमो ने ही धरातल पर उतारा है। सलमान खान मामले में शेख होसेन जमशेदपुर से अरेस्ट। फिल्म अभिनेता सलमान खान से फोन पर पाँच करोड़ की रंगदारी मांगने के मामले में महाराष्ट्र पुलिस ने मानगो के आजाद नगर गौरा चौक निवासी शेख होसेन को बुधवार को साकची के पास से गिरफ्तार कर लिया है।
इस दौरान जमशेदपुर की साक्षी पुलिस भी मौजूद थी। शेख हुसैन को महाराष्ट्र पुलिस ने जमशेदपुर में गिरफ्तार कर रखा है। पुलिस ने उसके पास से वह मोबाइल भी जब्त किया है जिससे मैसेज कर रंगदारी मांगी गई थी। बता दें, गुरुवार को कोर्ट से ट्रांजिट रिमांड पर लेकर महाराष्ट्र पुलिस उसे मुंबई लेकर जाएगी। आरोपी शेख हुसैन पश्चिम बंगाल के बाघमुंडी का रहने वाला है। Jharkhand से भाजपा के 32 उम्मीदवार आज करेंगे नामांकन। Jharkhand विधानसभा चुनाव में राज्य की अलग अलग सीटों से भाजपा के 32 प्रत्याशी गुरुवार को नामांकन करेंगे। इनमें नामांकन के वक्त भाजपा के कई राष्ट्रीय नेता, केंद्रीय मंत्री और विभिन्न प्रदेशों के मुख्यमंत्री भी मौजूद रहेंगे। बता दें, कोडरमा से डॉक्टर नीरा यादव, बरकट्टा से अमित कुमार यादव और बरही से मनोज कुमार यादव नामांकन करेंगे। इनके नामांकन में बिहार के उप मुख्यमंत्री सम्राट चौधरी भी मौजूद रहेंगे। वहीं चंदन कियारी से अमर कुमार बावरी के नामांकन में असम के मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा शर्मा मौजूद रहेंगे। हजारीबाग सीट से प्रदीप साहू, सिमरिया से उज्जवल दास और भवनाथपुर से भानु प्रताप शाही नामांकन करेंगे। इस अवसर पर केंद्रीय मंत्री चिराग पासवान भी मौजूद रहेंगे। मोराबादी में जेसवा का दीपावली मेला शुरू। रांची के मोराबादी मैदान में बुधवार को जेसवा के दिवाली मेला का आगाज हुआ है। Jharkhand के मुख्य सचिव एल ख्यागते ने मेला का उद्घाटन किया। उन्होंने कहा है कि जेसवा का यह मेला सामाजिक उत्थान की दिशा में उठाया गया कदम है। यह मेला ग्रामीण के हुनर को मंच देने का प्रयास है। मेले में ग्रामीण परंपराओं को संजोने का प्रयास किया गया। साथ ही पूरे देश के बुनकरों व हस्तशिल्पियों के माध्यम से उत्पादों की प्रदर्शनी काफ़ी आकर्षक है। मुख्य सचिव ने लोगों से अपील करते हुए कहा है कि मेला घूमने एक बार जरूर आए और कारीगरों के प्रोडक्ट खरीद कर उनके स्वावलंबन में सहयोग बने। बता दें, मेले में एक सेल्फी पॉइंट भी बनाया गया है जिसे ग्रामीण परिवेश के रूप में सजाया गया है। यहाँ बड़ी संख्या में लोग सेल्फी और फोटोग्राफी का लुत्फ उठा रहे हैं। पीएमओ से Jharkhand सरकार को ऑर्डर, पेयजल एवं स्वच्छता विभाग में जांच शुरू। प्रधानमंत्री कार्यालय ने जल जीवन मिशन में भ्रष्टाचार की शिकायत को गंभीरता से लेते हुए Jharkhand सरकार से जांच रिपोर्ट मांगी है। पेयजल एवं स्वच्छता विभाग ने जांच भी शुरू कर दी है। दूसरी तरफ प्रवर्तन निदेशालय ईडी भी अनुसंधान कर रही है। बता दें, पीएमओ को मिली जानकारी के अनुसार जल जीवन मिशन में कई एजेंसियों ने संदिग्ध दस्तावेज पर करोड़ों का ठेका हासिल किया। एजेंसियों ने काम लेने के लिए टेंडर डॉक्यूमेंट के साथ फैब्रिकेटेड दस्तावेज जमा किए हैं। पेयजल विभाग में तत्कालीन टेंडर कमेटी के सदस्यों ने कमीशन वसूली के लिए नॉन परफॉर्मिंग कंपनी को 1500 करोड़ रुपए से ज़्यादा का काम सौंप दिया है। राजद ने जारी की 40 स्टार प्रचारकों की सूची। Jharkhand प्रदेश विधानसभा आम चुनाव के लिए राष्ट्रीय जनता दल ने 40 स्टार प्रचारक की सूची जारी कर मुख्य चुनाव आयोग को भेजी है और प्रचार प्रसार के लिए अनुमति कार्ड उपलब्ध कराने का आग्रह किया है। पार्टी के मीडिया प्रभारी कैलाश प्रसाद यादव ने बताया है कि राजद Jharkhand में काफ़ी मजबूती से चुनाव लड़ रहा है। राजद का दावा है कि सभी उम्मीदवार भारी बहुमत से जीत दर्ज करेंगे। गौरतलब है कि राष्ट्रीय जनता दल Jharkhand में इंडिया के साथ मिलकर चुनाव लड़ रहा है। गठबंधन ने राजद को छह सीटें दी है।
देवघर के तेज गेंदबाज शुभम सिंह को Jharkhand रणजी टीम में जगह। देवघर के तेज गेंदबाज शुभम सिंह को Jharkhand के रणजी टीम का हिस्सा बनाया गया है। वे टीम के पंद्रह सदस्यों में शामिल किए गए हैं। जानकारी हो कि शुभम सिंह काफ़ी समय से रणजी टीम का दरवाज़ा खटखटा रहे थे। ट्रायल व अन्य मुकाबलों में वे लगातार अच्छी गेंदबाजी कर रहे थे। उनकी मेहनत का आज उन्हें फल मिला है। जानकारी हो कि पहले दो मैच के लिए Jharkhand की रणजी टीम की जो घोषणा की गई थी, उसमें शुभम का नाम नहीं था, लेकिन इस बार उन्हें मौका मिला है। जानकारी होगी देवघर के तेज गेंदबाज सौरभ सुमन पहले से Jharkhand की रणजी टीम में शामिल हैं। चतरा के लोगों से तेजस्वी यादव ने मांगा वोट। बिहार के पूर्व डिप्टी सीएम और आरजेडी नेता तेजस्वी यादव ने चतरा में पार्टी प्रत्याशी रश्मि प्रकाश के लिए लोगों से वोट की अपील की है। तेजस्वी यादव पार्टी प्रत्याशी रश्मि प्रकाश के नामांकन के मौके पर चतरा आए थे। नामांकन के बाद तेजस्वी ने एक सभा को भी संबोधित किया है। इस दौरान उन्होंने बीजेपी पर जमकर हमला किया। तेजस्वी ने आरोप लगाते हुए कहा है कि बीजेपी बेईमानों की पार्टी है। यह जब चुनाव नहीं जीत पाती है तो विधायकों को खरीदना चाहती है। Jharkhand और बिहार में कई बार भाजपा ने इस तरह के प्रयास किया। इस दौरान उन्होंने एलजेपी के प्रत्याशी पर भी कटाक्ष करते हुए कहा है कि पार्टी नई है, लेकिन उम्मीदवार पुराना। Jharkhand में म्यूटेशन के चौरासी हज़ार एक सौ पैंसठ मामले पेंडिंग। राज्य भर में पिछले एक माह से म्यूटेशन का काम ठप हो जाने के कारण इसके पेंडिंग मामले बढ़ते जा रहे हैं। फ़िलहाल राज्य के सारे अंचलों को मिलाकर चौरासी हज़ार एक सौ पैंसठ मामले पेंडिंग हो गए हैं। अभी म्यूटेशन का कोई काम ही नहीं हो रहा। इससे रैयतों को काफ़ी परेशानी हो रही है। वे अंचल कार्यालयों का चक्कर लगा रहे हैं। इस मामले में राजस्व कर्मी भी कुछ जवाब देने की स्थिति में नहीं है। हालाँकि उन्होंने पूरे मामले में राजस्व निबंधन एवं भूमि सुधार विभाग को अवगत करा दिया है। इसके बाद भी स्थिति में सुधार नहीं हुई है। बता दें, झारनेट सेवा खराब होने के कारण भी जमीन के दस्तावेज में सुधार नहीं हो रहा। सुधार के मामले भी पूरी तरह से लटक गए हैं। ऐसे में रैयतों की बड़ी परेशानी हो रही है। गढ़वा में बैंक लूटने का प्रयास असफल। गढ़वा ज़िले के नगर उंटारी थाना क्षेत्र के बिलासपुर स्थित Jharkhand राज्य ग्रामीण बैंक को लूटने के इरादे से आए तीन अज्ञात अपराधियों ने बैंक में फायरिंग कर दी है। फायरिंग में बैंक मैनेजर जितेंद्र सिंह मीना बाल बाल बचे। बताया जा रहा है कि नगर उंटारी थाना क्षेत्र के बिलासपुर स्थित ग्रामीण बैंक में अज्ञात अपराधियों ने लूटपाट के इरादे से अचानक फायरिंग करने लगे। अपराधियों ने बैंक मैनेजर पर गोली चलाई, लेकिन गनीमत रही कि गोली बैंक मैनेजर के चैम्बर में लगे कूलर को चीरते हुए दीवार में लग गई और गोली लगने के बाद कूलर में तेज आवाज़ होने लगी। इसके बाद अपराधी वहाँ से फरार हो गए। इस वजह से बैंक मैनेजर बच गए। घटना के संबंध में स्थानीय ग्रामीण चंदन कुमार ने बताया है कि वे पैसा डिपॉजिट करने आए थे। इसी दौरान बुधवार को दोपहर दो बजकर अड़तालीस मिनट के करीब तीन अपराधी मास्क लगाकर पहुँचे थे।
गोड्डा पुलिस ने अभिभावकों को पढ़ाया ट्रैफिक का पाठ। गोड्डा नगर थाने के पुलिस ने सुबह सुबह बच्चों को बाइक या स्कूटी से स्कूल पहुंचाने वाले अभिभावकों को ट्रैफिक नियमों का पाठ पढ़ाया है। विशेष अभियान चलाकर उन्हें ट्रैफिक नियमों का पालन करने की अपील की है। बता दें, शहर के स्कूलों के बाहर पुलिस की टीमें पहले से ही मुस्तैद थी। पुलिस ने बिना हेलमेट और ट्रिपल लोड बाइक चलाने वाले अभिभावकों को रोका और हिदायत दे बिना हेलमेट के बाइक स्कूटी चलाने पर जुर्माना वसूला जाएगा। बाइक पर पीछे दो बच्चों को बैठाने वाले अभिभावकों को रोककर समझाया गया कि बच्चों की जान को खतरे में नहीं डाले। दिसंबर से महिलाओं के खाते में आएंगे पच्चीस सौ रुपये। Hemant Soren ने कहा है कि उनके द्वारा लागू की गई योजनाओं की पोस्ट डाले तो भाजपाई दब जाएंगे। महिलाओं को उन्होंने सम्मान देने का काम किया है। Jharkhand मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना के तहत महिलाओं के खाते में हर महीने एक हज़ार रुपये भेजे जा रहे हैं। उन्होंने कहा है कि दिसंबर महीने से पच्चीस सौ रुपये भेजे जाएंगे। चुनाव जीतकर फिर आया तो महिलाओं को साल में एक लाख रुपए भी देंगे। किसानों का दो लाख रुपए तक का कृषि ऋण माफ किया है। गरीबों का दो सौ यूनिट तक बिजली बिल भी माफ किया गया है। धन्यवाद। हमें आप कमेंट बॉक्स में बताएं कि आपको मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना का लाभ मिलता है या नहीं। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.